तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाल है कि क्रेडिटर्स क्या होते हैं और टेटर्स क्या होते हैं तो सबसे बेले देखते हैं कि क्रेडिटर्स तो क्रेडिटर्स हमारी लाइबलेटीज होती है और creditor किसे कहते हैं जब हम किसी से goods या service उधार पर लेते हैं तब उसे हम creditor कहते आई यानि हमने जिससे उधार पर माल लिया है उसे हम कहते है creditor और इसका opposite होता है dater तो daterdस हमारे assets होती है औ turf day क्या कि जब हम किसी को goods या service उधार पर बेचते हैं तो जिसको हमने उदार पर माल बेचा है तो उसे हम कहते हैं डेटर्स तो यहाँ पर एक बात ध्यान में रखे कि जब हम goods या services को ही उदार पर लेते हैं या फिर उदार पर बेचते हैं तभी उसे हम creditors या फिर डेटर्स कहते हैं तो दूसरी कौनसे भी चीज़ अगर हम उदार पर ले रहे या फिर दे रहे तो उसको हम creditors या डेटर्स नहीं कहते हैं तो इसका यही अर्थ होता है simple word में तो या पर यह वीडियो को खतम करते हैं अगर आपके कुछ सवाल है सुजा हो तो हमें comment में जरूर बता हूँ उसका reply देने की कोशित जरूर करेंगे और हमारे चैनल को जल्दी से subscribe कर लो ताकि आपका account से related video जल्दी से जल्दी मिल सके और bell icon को भी दवा दीजे ताकि हमारे वीडियो की notification आपके पास सबसे पहले पहुच सके